इस वीडियो में हमने कॉलम को नल बनाना सीखा था इस वीडियो में हम यह सीखेंगे कि हम डिफॉल्ट वैल्यू कैसे स्पेसिफाय करता है डिफॉल्ट वैल्यू होती क्या है पहले तो इसको समझ लेता है हमने लास्ट वीडियो में यह देखा है कि पर्सन नेम नहीं रह सकत ऐच्छा अच्छा कांटक्नमबर अगर हम इसको बाद में चाहें अपडेट कर सकता हैं पर ये पॉसेवल नहीं कि हम पहले कांटक्नमबर दे थे और रिकाड को खाली छोड़दाए परसन नंम में वेल्यू जाना लाईवनी है अधर वाइस वो आपको एर देगा कि लिए कॉ एंटर कर दे हम हमें लेकिन रिकॉर्ट क्रियेट करने दे हैं लेकिता विडियल सेनेरियो देखा जाए तो नहीं होगा कि पर देखा नाम तो जाहर हो गई होगा कॉंटक्ट नूमर होना हो तो हम इसको यह करेंगे कि हम इस पर डिफॉल्ट वैल्यू स्पेसिफाय कर देंगे फिदाल इसके अब करके मैं बाहर आता हूं और इस पर मैं राइट कलिक करके इसको डिजाइन में ओपन करता हूं अच्छा जी तो आप यह देखना है कि पर्सन नेम के अंदर मैं आता हूं और डिफॉल्ट वैल्यू इसकी कॉलम की प्रॉपर्टीज में आके डिफॉल्ट वैल्यू में जाके मैं लिख देता हूं जी नोने लाट से जस्ट फॉर अंडिस्टेंडिंग और इसको सेफ करता है कि यह ठीक है हमने इसको सेफ कर लिया राइट किलिक करेंगे और एडिट पर जाएंगे अच्छा अब वही सिनर्यू हमारा कि हमारे पास कॉंटक्ट नंबर है किसी का नेम नहीं है एंटर करने के लिए चलें जी हमने डाला जैसी हम नेक्स्ट रिकॉर्ट पर आते हैं छीक है यह यह क्या कहता है दिस रो वाज सेस्फुली कमिटेट तो देटाबेस हाववर प्र कुबारा से एक्जीक्यूट एसक्यूल कर देते हैं कंट्रोल और इसका चॉटकट है तो आप देखें रिकॉर्ट क्रियेट हो गया और जो डिफॉल्ट वैल्यू हमने दी थी वह नो नेम के अंदर वैल्यू होँआ चली गई अच्छा इसका एक डिसएडवांटेज है नल वैल्यू इसमेश कुपया नहीं करती हुआ हर constitu कॉल हरो के साथ हरो डिस और हरो के साथ हर कॉलम के साथ के तो यज़ बंवेलियो और नॉट ठीक है're this column contents value थो वैल्यू किया ठीक हे वह वह इंट टोर कर लेता है और अगर नहीं है तो तो वह वाइट को इसमें करसे हैं तो जब हम क्योड़ी यूज करता है om हमें सर्फ null record दिखा दो तो यह फिर उस वक्षाम का मता है हमें कि हम सिर्फ null record देख सका हैं फ़ाइब अगर हम क्यूरी लगाना चाहें कि भई हमें null person name दिखाएं कि वो person name दिखाएं जिसमें values null हैं तो और वह हम इस situation में नहीं देख सकते क्योंकि यहां पर यहां पर अंटर करोंग तो वह इन्टीब उसमें नुक्सान है यह तो यह कि जब हम इस नल का चैक लगा कि इसकी रिकॉर्ट फैच करना चाहेंगे तो वह फैच नहीं होगा सेकेंडली जब यह सेव होगा तो यह अपने स्पेस अकुपाय करेगा कितने करक्टर सें एक दो तीन चाह पांच से साथ नो नौज़स करक्टर नहीं तो यह अपने पर करक्टर बाइट से अपनेश तो यह इसका डिसड्वांटेज है अच्छा अब इसमें हम क्यूरी कैसे अप्लाइ करते हैं यह अब हमारी नेक्स वीडियो का टॉपिक है हम यह देखेंगे नेक्स वीडियो में कि अगर record null है तो हम उनको कैसे फैच करेंगे सिर्फ नल रिकार्ड को चीक है अभी तक के लिए हम इसको यह रखते हैं नेक्स वीडियो में हम यह भी पढ़ लेंगे कि हमें रिकार्ड क्यूरी के थुरू कैसे लेना है क्यूरी जो कि यहां पर वैलेवल है इसका थरह स्ट्रक्चर भी समझ लेंगे हम कि यह कि क्या चीज़ है सलक्ट क्या है वैसे तो यह फिर पूरा एक डिटेल टॉपिक है सिर्फ नल वैल्यूस लेने के लिए हम थोड़ा से इसको ओवर्विव देंगे अभी तक के लिए थैंक यू चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा टू बी अपडेटिट ठीक है बीदे के लिए लाफ़